हम अपने हर वीडियोस में बात करते हैं किसी पर्टिकुलर ब्रांड की, किसी पर्टिकुलर सेगमेंट की, किसी पर्टिकुलर गाड़ी की। हम इस वीडियो में बात करेंगे ओवरऑल हर ब्रांड, हर उस मैन्युफैक्चरर की जो कार्स को इंडिया में डेवलप करते हैं, बनाते हैं, बेचते हैं, और स्ट्रेटेजीज की, उनकी, उनके फंडामेंटल्स की, उनकी नंबर ऑफ सेल्स की। बेसिकली ये वीडियो रहेगा एक इंडियन मार्केट को समझने का कि लोगों का मूड जो है, जो फोर व्हीकल्स को चला रहे हैं, यूज़ कर रहे हैं, उनका मूड किस तरफ जा रहा है, इंडियन ऑटो मार्केट जो है वो किस तरफ हेड कर रही है। हमारे साथ है सजल। सजल को आपने ऑलरेडी हमारे जो एक वीडियो में देखा था, ये ओन करते हैं निसान किक्स को, लेकिन एक बहुत अच्छी समझ रखते हैं ऑटोमोबाइल सेक्टर के ऊपर। हम लोगों ने डिस्कस किए कुछ पॉइंट्स, तो हमें लगा कि उसके ऊपर एक वीडियो बनना चाहिए और अपने व्यूअर्स के साथ शेयर करना चाहिए कि बेसिकली इंडियन मार्केट जो है वो किस तरफ जा रही है। अभी जो राइट now Indian market है, ऑटोमोबाइल सेक्टर इंडिया का जो है वो कहाँ खड़ा है और किस तरफ जा रहा है।
तो ओवरऑल इंडिया में अगर आप व्हीकल्स की सेल देखें, मैं व्हीकल्स की बात कर रहा हूँ, टू व्हीलर्स थ्री व्हीलर्स सबकी बात कर रहा हूँ, तो अराउंड सवा दो करोड़ लास्ट ईयर सेल्स हुए थे। अब अगर आप पैसेंजर व्हीकल्स की बात करें, जिसमें आप काफ़ी इंटरेस्ट रखते हैं और आपके व्यूअर्स भी रखते हैं, वो सवा दो करोड़ में से सिर्फ सोलह परसेंट पैसेंजर व्हीकल्स कंट्रीब्यूट करते हैं। तो मोटा मोटी आप समझ लीजिए कि सैंतीस लाख गाड़ियाँ last year passenger vehicles four wheelers हुई थी। अगर आप उन पैसेंजर व्हीकल्स सेगमेंट के अंदर घुसते हैं, तब आप ये पाएंगे कि अराउंड सेवेंटी परसेंट जो शेयर है उनके पैसेंजर व्हीकल सेल्स का, वो तीन से चार कंपनीज के पास आता है।
हम्म।
में आपकी मारुति है, ह्यूंडई है, महिंद्रा है, टाटा है।
तो ये मार्केट शेयर कितना है अगर हम इसकी बात करें आउट ऑफ हंड्रेड, तो ये चार, इन चार कंपनीज के पास कितना मार्केट शेयर है?
लास्ट ईयर अराउंड 41 परसेंट आपकी मारुति की का शेयर था, पंद्रह लाख छिहत्तर हज़ार गाड़ियाँ उन्होंने बेची हैं।
ठीक है।
और ह्यूंडई का अराउंड पंद्रह परसेंट है, टाटा का अराउंड चौदह परसेंट है और महिंद्रा का अराउंड नौ परसेंट है। तो अगर आप इनको टोटल करिएगा तो close to seventy five to eighty percent जो है ये इन चार कंपनीज के पास आता है। सोलह टोटल मैन्युफैक्चरर्स हैं इंडिया में, इन चार के अलावा बारह मैन्युफैक्चरर्स बचे, उनके पास सिर्फ पंद्रह परसेंट का शेयर है।
हम्म।
तो सैंतीस लाख में से मेजर शेयर इन चार के पास है। बॉटम के पाँच है, अगर आप इस लिस्ट में ऊपर से नीचे बॉटम के पाँच पकड़िएगा तो उन बॉटम के पाँच के पास मिला के दो परसेंट है। Isuzu, Force, Citroen, Jeep, Nissan, Volkswagen, इनको मिला के, तो इन चार पाँच को मिला के सिर्फ दो से तीन परसेंट की शेयर है। तो ऊपर के चार के अराउंड, जैसा मैंने बताया, सेवेंटी फाइव से एटी परसेंट, बॉटम के छः, बॉटम के चार पाँच के अराउंड दो परसेंट।
पाँच दो परसेंट, तो ये बहुत बड़ा गैप है। तो ठीक है।
बहुत बड़ा गैप है मार्केट में।
हम्म।
और इस गैप के को समझने के लिए हम लोग को I think थोड़ा डिटेल में जाना पड़ेगा कि ऐसा होता क्यों है। दो डायमेंशन है, एक है सेल्स, कंज्यूमर बिहेवियर जो हो गया, बहुत सारे अलग अलग रीजंस होते हैं ख़रीदने के।
हम्म।
आपको अपने घर में प्राइस के हिसाब से ख़रीदना है, या आपको वैल्यू फॉर मनी चाहिए, या आपको परफॉर्मेंस पैक कार चाहिए, या आप छोटी गाड़ी से बड़ी गाड़ी पे आ रहे हैं, शायद आप टू व्हीलर से फोर व्हीलर पे शिफ्ट कर रहे हैं, जिस पे हम लोग को बात थोड़ी करनी चाहिए।
फोर व्हीलर पे शिफ्ट कर। हम्म।
तो इस तरह के बहुत सारे रीजंस होते हैं।
टोटल कॉस्ट ऑफ ओनरशिप होता है जो बहुत इंपॉर्टेंट है इंडिया में, क्योंकि फ्यूल कॉस्ट काफ़ी हाई है, जीएसटी भी गाड़ियों पे काफ़ी लगता है, तो कॉस्ट ऑफ ओनरशिप की रिकमेंड वो है।
राइट। हम्म। हम्म।
उसके बाद पीयर आपको वर्ड ऑफ माउथ कौन से ब्रांड्स प्रोवाइड करते हैं। Normally people will buy safer brands जिसमें आप जिसकी डेंसिटी ज़्यादा होगी किसी नेबरहुड में। सेल्स एंड सर्विस एक्सपीरियंस कैसा है। अब आपने गाड़ी तो खरीद ली, उसके बाद आपको सर्विस स्टेशन कितने मिल रहे हैं, उनकी डेंसिटी पर किलोमीटर पर स्क्वायर किलोमीटर कितनी होती है, उस पर काफ़ी डिपेंड करता है।
हम्म। हम्म।
तो ये तो सेल्स के, ये तो कंज्यूमर साइड के बहुत सारे रीजंस हैं, और सप्लायर साइड के भी फैक्टर्स काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड होते हैं।
फैक्टर्स हो गए।
अब जैसे कि आप खुद ही सोचिए कि नीचे के अगर चार से पाँच प्लेयर्स के पास दो परसेंट शेयर है और उनको यहाँ पे गाड़ियाँ उतारनी है, तो अब वो इंडिया में जो इन्वेस्टमेंट करेंगे, फैक्ट्रीज लगाएंगे, सप्लायर रिलेशनशिप्स बनाएंगे, कॉन्ट्रैक्ट्स बनाएंगे, उसका जो कॉस्ट होगा उसको कवर करने के लिए उनकी सेल्स तो होनी चाहिए, डीलरशिप्स बनाना पड़ेगा, सर्विस स्टेशंस बनाने पड़ेंगे, तो उनके लिए वो बड़ा बहुत बड़ा चैलेंज होता है।
हम्म। सर्विस नेटवर्क बनाएंगे। तो
और इसीलिए वो ये कोशिश करते हैं कि हम कैसे अपने आप को एग्जिस्टेंस में रखें without making too much investments. ये एक रीज़न होता है उनके लिए to not expand their footprint. जैसे कि आप ले लीजिए किसी भी गाड़ी का एग्जांपल ले लीजिए, वोक्सवैगन की फैमिली अभी आप ले लीजिए तो गिन के टाइगुन है, वर्टस है, दो तीन गाड़ियाँ हैं, निसान मैग्नाइट है, किक्स है, आगे एक दो गाड़ियाँ आ रही हैं।
हम्म।
तो इनकी कैपेसिटी कंस्ट्रेंट्स बहुत होती है।
ठीक है।
और एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जो आप सप्लायर रिलेशनशिप्स बना भी रहे हैं, जैसे कि आपने गाड़ी उतारी, तो वो सप्लायर्स पहले चार प्लेयर्स जिनकी 80% मार्केट शेयर है उनको ज़्यादा सप्लाई करते हैं। फॉर एग्जांपल जो आपका यूनिट होता है कारप्ले एंड्रॉयड वाला, तो आप अगर चाहेंगे कि अपनी गाड़ी में आप एक तेरह इंच का रेक्टेंगुलर बड़ा फास्ट जैजी यूनिट लगाएं, तो सत्तर परसेंट मार्केट में तो वो अवेलेबल नहीं है, बिकॉज मारुति महिंद्रा एक स्पेसिफिक काइंड ऑफ चीज़ मांग रहे हैं, तो उसको प्रोक्योर कराना बड़ा कॉस्टली हो जाता है।
हम्म। वैसा लगा। डेफिनेटली। हम्म।
तो छोटे प्लेयर्स के लिए ये बहुत बड़ी दिक्कत दिक्कत हो जाती है, और हम लोग इसमें और आगे घुस सकते हैं एंड काफ़ी सारे रेगुलेटरी फैक्टर्स भी होते हैं।
मुश्किल हो जाता है। ठीक है। ठीक है, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं सजल, जो आपने सबसे पहला पॉइंट बोला था कि टू व्हीलर सेगमेंट जो है वो बेसिकली मेजर रोल प्ले करता है। उसमें हम अगर हम परसेंटेज की बात करें तो आपने कहा था सवा दो करोड़ जो टोटल सेल्स हुई है उसमें से एक मेजर जो रोल प्ले करता है वो टू व्हीलर सेगमेंट है।
जी, बहुत इंटरेस्टिंग है वो।
हम्म।
सवा दो करोड़ टोटल व्हीकल्स बिकी है, उसमें से टू व्हीलर डेढ़ करोड़ बिकी है, डेढ़ करोड़ बिकी है, तो मतलब sixty sixty five percent overall two wheelers बिकी है।
डेढ़ करोड़ भी। ठीक है। हम्म।
अब आप आइए पैसेंजर व्हीकल्स में, अब आप देखिए एंट्री लेवल कार्स का जो सेगमेंट है, जिसको हम ए सेगमेंट बोलते हैं।
हम्म। हाँ। ठीक है। अच्छा सजल, एक चीज़ आपको यहाँ इंटरप्ट करूंगा, तो एक लिस्ट आउट करके आप बता सकते हैं कौन कौन से सेगमेंट्स रहते हैं?
अब उस ए जी, पहले तो ए होता है जो आपका एंट्री लेवल है, जिसमें ऑल्टो हो गई, क्विड हो गई, उस टाइप की गाड़ियाँ, एस्प्रेसो हो गई।
हम्म।
फिर बी बी सेगमेंट है, वैगन आर हो गई, थोड़ी सी बड़ी होती है। फिर आपका बी टू सेगमेंट है विच इज़ हैचबैक्स, स्विफ्ट हो गई आपकी, बलेनो हो गई।
ठीक है। ठीक है।
फिर सब फोर मीटर एसयूवी सेगमेंट हो गई, सी वन बोलते हैं जिसमें आपकी नेक्सॉन हो गई, ब्रेजा हो गई इस टाइप की।
हम्म। सी वन बोलते हैं। ठीक है। ठीक है।
फिर सी टू हो गया जो उससे बड़ी है, चार मीटर से ऊपर, जैसे कि ये किक्स है आपकी, क्रेटा हो गई, सेल्टॉस हो गई, ये सब हो गई।
ठीक है। क्रेटा हो। ठीक है।
फिर उसके ऊपर मिड साइज एस यू वीज़ है, जैसे कि आपकी एक्स यू वी हो गई, S U V seven hundred, Harrier, Safari, ये सब हो गई, इनको डी सेगमेंट में।
हम्म। Safari हो गई। डी सेगमेंट बोलते
तो ले दे के इसी में सारे सेल्स होते हैं, जो सैंतीस लाख गाड़ियाँ हुई हैं वो इसी में होती है।
ठीक है।
अब सपोज करिए कि किसी को टू व्हीलर से फोर व्हीलर पे जाना है, दस साल पहले अगर आपको शिफ्ट करना होता तो आपके पास ए सेगमेंट में बहुत सारी ऑप्शन होती।
शिफ्ट करना है। ऑप्शंस रहती थी।
आपके पास ऑल्टो था, ऑल्टो के टेन था, रेनॉ की गाड़ी थी, ए स्टार थी, बहुत सारी गाड़ियाँ थी।
ए स्टार थी आई टेन।
बिल्कुल। और आप अगर एक लाख डेढ़ लाख रुपए लेके बाइक ले रहे हैं तो आप एक लाख डेढ़ लाख दो लाख रुपए दे के मतलब थोड़ा स्ट्रेच करके एक ऑल्टो ले सकते थे।
हम्म।
वो तीस किलोमीटर की आप
दो सवा दो में मुझे याद है, सवा दो आज से दस बारह साल बात करें तो सवा दो ढाई के अंदर अंदर आपको एक ऑल्टो आ जाती थी।
बिल्कुल, उसमें आपको सेम ऑलमोस्ट सिमिलर माइलेज मिल जाती, फैमिली कार हो जाती, आपका एस्पिरेशन मीट हो जाता।
हम्म।
अब आज के डेट में क्या हो रहा है, ए सेगमेंट में तीन गाड़ी है, ऑल्टो है आपकी, एस्प्रेसो है और एक रेनॉ की क्विड है।
क्विड।
इनके ओवरऑल जो एंट्री कॉस्ट, इनपुट कॉस्ट है, अभी मंदी का ज़माना है तो इन्फ्लेशन की वजह से इनपुट कॉस्ट काफ़ी हाई हो गए,
मेरे ख्याल से ऑल्टो भी पाँच से कम में नहीं आ रही है अभी।
पाँच से कम में नहीं आ रही। वैगन आर साढ़े सात में आ रहा है, एक उसका बेस से ऊपर और बेस की आई थिंक बेस वेरिएंट ही साढ़े सात का है ऑन रोड ले दे के।
हम्म। ठीक है। हम्म।
और आप अगर घुसना चाहें as a two wheeler owner एक नई गाड़ी, एंड आप अगर प्राइस सेंसिटिव हैं तो आपके पास ऑप्शन ही नहीं बचे, क्योंकि आपके जेब के ऊपर चली जाएगी कॉस्ट ऑफ ओनरशिप।
हम्म।
तो अब क्या हो रहा है कि टू व्हीलर सेल्स बढ़ गई और उसकी वजह से ये ए सेगमेंट में अब आप देख रहे हैं कि बहुत कटौती हो गई है, काफ़ी ब्रांड्स ने कार्स हटा दी।
तो ये ये किस ये किस रीज़न से है? आप कह रहे हैं कि ए सेगमेंट जो लोग लोग जो है प्राइस फैक्टर की वजह से ज़्यादा टू व्हीलर ले रहे हैं, ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं शो कर रहे हैं फोर व्हीलर्स में, इसलिए ए सेगमेंट की कार्स बननी बंद हो गई, या एक सेगमेंट की कार्स बननी बंद हो गई इसलिए लोग शिफ्ट हो रहे हैं, ये प्राइस डिफरेंस ज़्यादा आ गया है उसकी वजह से हो रहा है।
Actually little bit of बोथ है।
अच्छा,
देखिए, जो भी आदमी टू व्हीलर खरीद रहा है आज के डेट में, या तो वो
जा नहीं पा रहा है वहाँ तक,
या तो वो आज जा नहीं पा रहा क्योंकि उसकी कॉस्ट ऑफ ओनरशिप, गाड़ी को खरीदना, मेंटेन करना, फ्यूल कॉस्ट वो मिला जो फ्यूल कॉस्ट भी बहुत हाई है,
ज़्यादा हो गई। हाँ, क्योंकि एक गाड़ी लेना सिर्फ एक खरीदना नहीं है, उसके बाद उसमें और भी चीज़ें हैं,
आपको उसमें बहुत इन्वेस्टमेंट्स करनी है। तो एक तो वो है एक्सेसिबल नहीं है रहा वो वाला सेगमेंट। दूसरा जो आप कह रहे हैं सप्लायर साइड से इनपुट कॉस्ट बहुत हाई है,
उस वजह से मैन्युफैक्चर करनी बंद कर दी उन्होंने।
मैन्युफैक्चर अगर आप अगर आप ऑल्टो को पाँच छः लाख पे उतारेंगे तो कोई खरीदेगा नहीं, क्योंकि पाँच लाख में मैग्नाइट का बेस वेरिएंट आ जाता है, पंच आ जाता है छः में, तो फिर आप उधर जाएंगे क्यों?
बेस वेरिएंट आ रहा है, साढ़े पाँच छः में आ जाता है।
तो ये दोनों के दोनों फैक्टर्स हैं।
तो फिर ये कहीं ना कहीं Sajal benefit for the customer नहीं हो गया कि आपको कहीं ना कहीं, ठीक है एक सेगमेंट आपने, आप ए वन सेगमेंट की बात कर रहे हैं, आपको ए वन सेगमेंट बंद हो गया, लेकिन आपके लिए बी टू सेगमेंट तो खुला खुल गया ना, आप फिर पंच ले सकते हैं, आप चाहे तो मैग्नाइट ले सकते हैं, तो ऑप्शन तो आपके लिए अभी भी खुली है। एक पर्टिकुलर सेगमेंट बंद हुआ है लेकिन दूसरा सेगमेंट ओपन भी तो हुआ फिर।
नहीं, आप, आप देखिए, ये बहुत अच्छी बात आपने कही। अब अगर आप ए वन को उठाएं, सी वन और सी टू को उठाए, जो अपने कम्पैक्ट एस वाले सेगमेंट्स हैं तो उन, उनके आप टोटल नंबर ऑफ़ कार्स को टोटल अप करें, कितने आज ऑफ़र पे हैं तो 90 percent of the cars C one और सी टू सेगमेंट में और ए वन में और बी वन में बहुत लिमिटेड है।
नहीं, मैं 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 एग्री कर रहा हूँ इस पॉइंट। आपने आपने जिन दो गाड़ियों का नाम लिया, पंच और मैग्नाइट का नाम लिया, मैं ये कह रहा हूँ कि अगर कोई इस इतने बजट तक जाएगा और वहाँ पर उसको ज़्यादा ऑप्शन नहीं मिल रही हैं, तो अगर कोई पाँच खर्च रहा है और पाँच का साढ़े पाँच या छः करके एक एक दूसरी सेगमेंट में शिफ्ट हो जाता है तो वो ज़्यादा बेनिफिट नहीं है उसके लिए, वहाँ पर इसको सिक्योरिटी भी ज़्यादा मिलेगी।
नहीं, वो आप सही आप कह रहे हैं बट नंबर्स वो रिफ्लेक्ट नहीं करते, क्योंकि नंबर्स में अभी भी टू व्हीलर सेल्स जो है वो डेढ़ करोड़ के आसपास।
तो तो फिर यहाँ पे जो मैं कंक्लूजन निकाल पा रहा हूँ उसका रीज़न ये है कि फिर वो रीच पाँच तक की भी नहीं है फिर इसका मतलब।
बिल्कुल बिल्कुल। इनकम देखिए इनकम लेवल्स भी इंडिया में हम लोग अभी हम लोग इकोनॉमिक्स में तो जा नहीं सकते।
हाँ।
इसका एक रीडिंग ये भी है कि लोगों की जो जो सेव सेविंग्स रेट है वो थोड़ी कम है आज के डेट में।
रीच न हम्म
जो आदमी पहले उछल के ले लेता था गाड़ी वो नहीं ले पाता है।
हम्म हम्म
और हो सकता है आदमी तो सब मैं भी चाहता हूँ कि मैं एक अच्छी गाड़ी लूँ इससे भी अच्छी गाड़ी लूँ जो मेरे पास बट वो रीच की बात तो होती है।
ठीक है ठीक है। अच्छा, एक अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा आउट ऑफ द टॉपिक में जाना चाहूँगा। Number of sales, overall sales की बात करें अगर हम 2023 में, तो it actually has broken all the record of last 10 years.
जी। Yes
Maybe I am wrong, आप करेक्ट करना चाहें तो, कि जो 2022 में जो सेल्स हुई है कार्स की वो उसने सारे रिकॉर्ड्स ब्रेक किए हैं and it is post pandemic.
बिल्कुल।
और पोस्ट पेंडेमिक जहाँ पर हम लोग कह रहे थे कि लोगों की जो है एवरेज सैलरी जो है वो कम हुई है, लोगों को प्रमोशंस नहीं हुए हैं, सैलरी हाइक्स नहीं हुई है, उसके बावजूद बावजूद अगर नंबर ऑफ कार्स जो बिकी हैं वो ज़्यादा बिकी हैं, ब्रेक अगर रिकॉर्ड ब्रेक हुए हैं ऑन पेपर दिख रहा है, तो पर वो वो कहीं ना कहीं से तो लोग खरीद रहे हैं ना।
नहीं।
और और दूसरा पॉइंट ये है कि जो मैन्युफैक्चरर्स हैं वो भी अपनी कार की जो कॉस्ट है वो बढ़ाने से पीछे नहीं हट रहे। वो भी मतलब उनको आए दिन उनकी कार जो है उनकी, अब अगर आप देख लें तो फर्स्ट ऑफ फरवरी से टाटा की कार्स महंगी हो रही है, ठीक है, जो पैसेंजर व्हीकल जो इस कॉम्पैक्ट एसयूवीज में आता है वो महंगी हो रही है। तीसरा कि गवर्नमेंट भी वो जो है अपना अपना रेट जो जो चार्जेस, रजिस्ट्रेशन चार्जेस वगैरह वो इंक्रीज की जा रही है, बिकॉज उनको पता है कि पैसा है लोगों के पास गाड़ी खरीदने के लिए। फिर ये कहीं ना कहीं कॉन्ट्राडिक्ट नहीं कर रही है दोनों स्टेटमेंट्स।
देखिए हम तो बात कर अभी हम बात कर रहे थे टू व्हीलर्स सेल्स और ए सेगमेंट लेकिन अगर आप पैसेंजर व्हीकल्स में वापस आएँ तो सैंतीस लाख गाड़ियाँ जो हम लोग जिसमें हम लोग रुचि रखते हैं तो उसके अंदर सी वन सी टू का जो सेल्स है वो अराउंड फोर्टी टू परसेंट है।
हम्म हम्म हाँ,
तो सैंतीस लाख में से अगर आप बॉडी डिस्ट्रीब्यूशन अगर आप देखेंगे तो फोर्टी टू परसेंट अराउंड आपका कम्पैक्ट एस का सेल्स मतलब एस का सेल्स है।
आउट ऑफ that सैंतीस लाख में से। हम्म
और बाकी आपके ये हैचेज और ये सब जो सब कम्पैक्ट है उनका सेल्स है।
हम्म
तो उस सेगमेंट में सैंतीस लाख में काफ़ी सेल्स है, लेकिन उसके you know उसके रीजंस थोड़े डिफरेंट है।
आ, मतलब एक तो कंज्यूमर बिहेवियर चेंज हो गया, हर आदमी को थोड़ी सी रेस्ड गाड़ी चाहिए, एसयूवी की एक एस्पिरेशन है, और मोस्ट लोग जो गाड़ियाँ इस 16% इस पैसेंजर व्हीकल मार्केट में ले रहे हैं, या तो उन्होंने पहले गाड़ी एक्सपीरियंस की हुई है तब वो जाके आगे चेंज कर रहे हैं, they are second third owners, तो it's not like they are net new owners.
हम्म हम्म from two wheeler to the sales
हाँ, वो फर्स्ट फर्स्ट टाइम मूवर्स की मैं बात कर रहा था, वो कम हुए हैं, लेकिन इस मार्केट के अंदर जो खरीद रहे हैं वो वही लोग हैं जिन्होंने पहले गाड़ियाँ क्योंकि उनके एस्पिरेशन अब चेंज हो गए।
वो कम हुए, यूज़ कर रहे थे, दे आर
तो within the passenger vehicles you are right, there is significant uplift, but in the context of the overall vehicles sales it is still very small.
hmm
16% बहुत कम होता है।
हम्म
अब मतलब 125 करोड़ की आबादी अगर आप पकड़ें तो जो पैसेंजर व्हीकल का पेनिट्रेशन है वो अभी भी एक अपॉर्चुनिटी है ब्रांड्स के लिए। तो अभी बहुत सारा प्लेग्राउंड कवर करने के लिए रखा हुआ है।
यानी कि अगर हम टोटल पॉपुलेशन की बात करें तो उसका एक परसेंट भी नहीं है ना, आधा परसेंट भी नहीं है।
बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं। और वो स्ट्रक्चरल रीजंस की वजह से वो स्केल नहीं कर पाते, क्योंकि एस्पिरेशंस हैं लोगों की, लेकिन उनके पास सेविंग्स नहीं है एंट्री लेवल्स में।
हम्म
और जहाँ पे लोगों के पास पैसे हैं, जो आपका सी वन सी टू उसमें बीस तीस गाड़ियाँ हैं, तो फ्रैगमेंटेड है।
हम्म
It is very easy to switch from Kiger to Nexon to, मतलब आप कंपैरिजन बहुत जल्दी कर सकते हैं, तो किसी को क्लियर शेयर भी नहीं मिलता।
हम्म
और मार्केटिंग का बहुत बड़ा इम्पैक्ट है। टाटा हो गई, आपकी किया हो गई, मारुति हो गई, सब वर्ड ऑफ माउथ ब्रांड्स है। मैंने आपकी गाड़ी देखी, बोला यार बहुत अच्छी गाड़ी है, मुझे पांच वैसी गाड़ियाँ दिख गई और मैंने जाके खरीद ली, मुझे सोचना ही नहीं है।
बस आप आपका माइंड मेक मेकअप कर लिया आपने, ठीक है।
मैंने मारुति, मेरी पहली गाड़ी भी मारुति थी, मैं तो गया और मैंने खरीद ली, मैंने टेस्ट ड्राइव भी नहीं ली।
हाँ राइट।
तो सबसे अच्छा तो वो है।
जो हमने सैंतीस लाख वैसे पैसेंजर व्हीकल्स की बात की, उसका ब्रेकअप पे बात करते हैं कि कौन कौन सा ब्रांड जो है कितना मार्केट शेयर होल्ड कर रहा है और किस स्ट्रेटेजी के हिसाब से चल रहा है।
जी
तो सबसे पहले कौन आता है?
श्योर। उससे पहले मैं एक और चीज़ इसी इसी आपके क्वेश्चन में ही जोड़ना चाहूँगा। इस सैंतीस लाख में आ, अमन अगर आप देखें तो सैंतीस लाख में से अराउंड पंद्रह से सोलह लाख गाड़ियाँ, दस गाड़ियाँ कंट्रीब्यूट करती हैं।
हम्म
WagonR, Baleno, Swift, Nexon, Alto, Dzire, Creta, Ertiga, Brezza and Punch के टोटल सेल्स जो है ये अराउंड पंद्रह से सोलह लाख है out of the thirty seven lakhs.
ये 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 बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हाँ Okay,
अब आप टोटल कार्स देखिए, पैसेंजर वे मतलब फोर व्हीलर्स में आप टोटल कार्स देखिए तो वो है around close to forty, forty, forty five cars होंगी। I could be wrong, हाँ मिला के, मतलब मैं मैं नेक्सॉन के अंदर की बात, मतलब मैं ये नहीं बोल रहा वेरिएंट्स की बात नहीं कर रहा।
forty five cars है सारे ब्रांड्स की मिला के, ठीक है। मैं उनके वेरिएंट्स की बात नहीं कर रहे हैं। हाँ, Nexon is a single entity आप कह रहे हैं, फोर्टी फाइव कार्स हैं।
तो इन टेन कार्स का अराउंड फिफ्टी परसेंट कॉन्ट्रीब्यूशन है in the thirty seven lakh cars that are sold. पहली चीज़ तो ये है। अब आपकी क्वेश्चन पे आते हैं।
ओके
तो मारुति के आप अगर नंबर्स देखें तो इनका लास्ट ईयर के कंपैरिजन में 15 परसेंट ग्रो किया है सेल्स। तो आज के डेट में ये 15 लाख सोलह लाख गाड़ियां इन्होंने लास्ट कैलेंडर ईयर में सेल की है, which is up from thirteen lakhs, thirteen point seven lakhs.
Okay
अब मारुति के रीजंस, जो एक लेसन है कार मैन्युफैक्चरर्स के लिए, मेरे लिए जो है वो ये है अगर आपको लीडरशिप पोजीशन चाहिए तो मारुति से सीखने की एक इंपॉर्टेंट पॉइंट की ज़रूरत है, आप हर सेगमेंट में एक गाड़ी उतार दीजिए। फॉर एग्जाम्पल मारुति एक से दो भी आप उतार दीजिए।
इनफैक्ट एक सेगमेंट में दो गाड़ी भी उतार दीजिए
तो मारुति के पास आज के डेट में मेरे जानकारी के हिसाब से 12 से 13 कार्स है।
हैं, बिल्कुल।
तो अगर आप 15 लाख 16 लाख को डिवाइड करिए तेरह से, रफली दस हज़ार ग्यारह हज़ार पर कार का आता है सेल्स। तो इंडिया में अगर आपको पर कार दस से ग्यारह हज़ार अगर आप आ, सेल कर पाते हैं तो आप मार्केट लीडर तक पहुंच सकते हैं। ये मारुति से आपको लेसन मिलता है। और अगर आप दस हज़ार कार एक मॉडल पे सेल कर सकते हैं तो आपकी तीन परसेंट मार्केट शेयर होती है, क्योंकि सैंतीस लाख का एक परसेंट अराउंड आप मतलब मैथ कर लीजिए।
हाँ ठीक है, थ्री परसेंट ही ऑलमोस्ट आता है।
जी, तो मारुति का सबसे ब्यूटीफुल ये है कि उनके पास हर सेगमेंट पे एक गाड़ी है। उसके बाद वर्ड ऑफ माउथ हम डिस्कस कर चुके हैं।
अच्छा, एक भी यहाँ पर मेरे माइंड में एक कुछ चीज़ है, अगर क्योंकि अब ये इस चीज़ पे बात करना बहुत ज़रूरी है कि हम लोग अगर, अगर आज से पाँच साल पीछे जाएँ तो सेफ्टी के ऊपर इतना ज़्यादा लोगों का ध्यान नहीं होता था।
जी।
किसी ने अगर, क्योंकि जिस हिसाब से स्विफ्ट बिकती थी, जिस हिसाब से वैगनआर बिकती थी, लोग वहाँ पर बात नहीं करते थे सेफ्टी की। ये पिछले पाँच सात सालों से ही हुआ है, जब से बेसिकली स्टैंडर्ड्स बने हैं या ग्लोबल एनकैप का इन्वॉल्वमेंट लोगों के दिमाग में चीज़ें आई हैं। क्या रीज़न है आज की डेट में भी कि मार्केट लीडर मारुति फिर भी बना हुआ है, इररिस्पेक्टिव, इसमें एक्सेप्ट करने में कोई बुराई नहीं है कि सिक्योरिटी इश्यूज, सेफ्टी इश्यूज आज भी है, जो उनकी बिल्ड क्वालिटी है वो up to the mark standards नहीं है जो होनी चाहिए एक मार्केट लीडर की, फिर भी उनकी गाड़ियां बिक रही हैं, फिर भी तो ये लैक ऑफ नॉलेज है या लोगों को फ़र्क नहीं पड़ता है आज की डेट में इंडियन मार्केट की, हम लोग बात ही इंडियन मार्केट की कर रहे
लिबरलाइजेशन के पहले इंडिया में अगर कोई कार ब्रांड थी तो वो मारुति थी, अम्बेसडर ये सब थी।
हैं। बेसिकली एक, एक आम आदमी के हाथ में गाड़ी को पहुंचाने वाली मारुति थी,
हाँ, तो आप अगर हमारे पेरेंट्स की बात करिए, वो उस जनरेशन से आते हैं प्री नाइनटीन नाइन्टी वन, उसके बाद से हमें काफ़ी कुछ देखने को मिला। तो जैसे आप महिंद्रा देख लीजिए, वो भी उसी एरा की कंपनी है। आप टाटा देख लीजिए, वो भी उसी एरा की कंपनी।
पर टाटा को बहुत टाइम लगा अपना ट्रस्ट बनाने में।
हाँ, टाटा पे हम आएंगे, टाटा पे हम आएंगे, वो आपकी बात पे आएंगे। तो मारुति के केस में क्या हुआ कि उन्होंने 800 के थ्रू अपनी जो शेयर ऑफ माइंड है वो ऑलरेडी कैप्चर कर लिया हमारे पेरेंट्स के जनरेशन। और जब हमें इस चीज़ों का अंदाज़ा हुआ, हमारी इनकम्स बढ़ी, तो हमें भी अपने पेरेंट्स और अपने सराउंडिंग से सिर्फ मारुति दिखती थी। तो मारुति का जो कंट्रीब्यूशन है हमारे माइंड में एज इंडियंस, वो मैगी की तरह है कि मैगी की अगर आप हेल्थ रिपोर्ट्स उठा के देखिए तो उसमें तरह तरह की प्रॉब्लम्स आती हैं, लेकिन शाम को विंटर्स में अगर आप मैगी नहीं खाओगे तो आपको लगेगा यार अगर आप इंडियन नहीं, तो उसका एक डिफरेंट स्पेस है ये हमारे दिल, और मुझे लगता है कि दिल में भी काफ़ी लोगों के उसके लिए रिस्पेक्ट है।
चीज़ें आएंगी। हम्म। लोगों के मन में कहने कि आपके घर में चार गाड़ियां हो लेकिन उनमें से एक मारुति जरूर होनी चाहिए।
प्लस you know हमारी सबसे पहली कार, हर आदमी की पहली कार मारुति थी इस कंट्री में, तो वो भी एक फैक्टर है, इमोशनल फैक्टर भी है।
हम्म।
तो उसकी वजह से ये सब चीज़ें ओवरलुक हो जाती है। सेकंड प्रैक्टिकल रीज़न ये है ना कि मारुति की काफ़ी सेल्स सिर्फ सिटीज़ में नहीं होती अमन, Tier two towns, tier three towns, villages में इन जगहों पे उनका बहुत सॉलिड पकड़।
हम्म। तो बेसिकली उनकी जो जो first two top two cars हैं वो आई थिंक उनकी ऑल्टो है और वैगनार है आज भी।
जी।
तो वो tier two tier three cities में ही ज़्यादा चलती हैं।
आई मीन आपने सुना होगा कि ऑल्टो जो है वो पहाड़ों की रानी है, तो पहाड़ों पे आप कभी भी जाओ तो आपको दिखेगी भी ऑल्टो ही, तो एक वहाँ पे बना हुआ है उसका।
हाँ। हम्म। हम यहाँ हिल असिस्ट की बात करते हैं, हम यहाँ <laughs> हम यहाँ पे फीचर्स की बात करते हैं कि वहाँ पर जो है आपको वो ये सारी फीचर्स मिलेंगे, वहाँ पे वो ऑल्टो ही भाग रही होती है।
हिल असिस्ट की बात करते हैं, मारुति मारुति को तो मैं तो कहूँगा कि लोगों के घर के फैमिली मेम्बर होते हैं।
हम्म।
You know अगर आप ऑल्टो जैसी कार को माउंटेन्स पे ट्रस्ट करते हैं बिना हिल होल्ड असिस्ट और ऑल मतलब सेफ्टी के, तो वो आपका फैमिली मेम्बर है, तो उसका स्पेस ही डिफरेंट है अमन, और उसकी वजह से सेफ्टी वेफ्टी उन पर फ़र्क नहीं पड़ता।
सजल ठीक है, मैं आपकी बात एक्सेप्ट ये चीज़ मैं समझ गया। लोगों का एक ट्रस्ट फैक्टर है जो बेसिकली मारुति के ऊपर है, जिसकी वजह से गाड़ियाँ आज भी बिक रही हैं, लोग डिमांड भी करते हैं, बट क्या ये रिस्पॉन्सिबिलिटी मैन्युफैक्चरर की नहीं बनती है?
वो तो है, मतलब all other things being said, ये बात तो आपकी सही है, लेकिन देखिए बिजनेस में क्या है ना कि आपको इकॉनमीज ऑफ स्केल हिट करना है।
या आपको ये देखना है कि पब्लिक डिमांड क्या है? अगर पब्लिक की तरफ से आज डिमांड आ गई कि भाई हम गाड़ी नहीं लेंगे अगर सेफ्टी नहीं आएगी, तो मारुति भी चेंज हो जाएगा।
मारुति का बेस्ट स्ट्रेटजी क्या है कि वो पब्लिक को सुन के उनके एस्पिरेशंस, इनकम लेवल्स और अपना हिस्टोरिकल रिकॉर्ड देख के गाड़ियां लॉन्च करते। मान के चलिए कि मारुति का साइज़ निसान के जितना होता, तब कोई भी गाड़ी अगर आप उतारते तो उसका कॉस्ट टू मैन्युफैक्चर बहुत हाई होता।
हम्म।
आज के डेट में क्या है ना कि अगर आपकी वैगनार अच्छा नहीं कर रही तो आप प्रॉफिट कहीं और, मतलब आप सेल्स कहीं और से मेकअप कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास ब्रेजा है। अगर ब्रेजा नहीं चल रही तो आप किसी और से मेकअप कर सकते हैं।
हम्म।
तो वो economies of scale, the cost is spread across so many cars. I mean पंद्रह लाख कार्स अगर आप एक साल में कर रहे हैं तो the cost is very minimal to produce the next car, right?
ठीक है।
तो वो बहुत कम हो जाता है। जो छोटे छोटे मैन्युफैक्चरर्स के पास वो लग्जरी होती जी।
Now let's move to the next next brand.
जी, सेकंड है ह्यूंडई। अब ह्यूंडई और मारुति का डिफरेंस देखिए, मारुति 16 लाख गाड़ियाँ लास्ट कैलेंडर ईयर में, ह्यूंडई सिर्फ छः साढ़े पाँच लाख गाड़ियाँ उन्होंने सेल की।
अब ये एक काम करते हैं, सेकंड और थर्ड को एक साथ उठा लेते हैं, क्योंकि इनका डिफरेंस आगे पीछे रहता है। कभी टाटा सेकंड आ जाता है, कभी महिंद्रा सेकंड आ जाता है, और सॉरी ह्युंडई सेकंड आ जाता है,
बिल्कुल सही बात है। तो ह्यूंडई टाटा जो है वो ह्यूंडई साढ़े पाँच लाख और सवा पाँच लाख आपकी टाटा, दोनों को मिला के अराउंड ग्यारह लाख गाड़ियाँ होती है। और
which is still less than the first one.
Less तो आप गैप देख सकते हैं कि फर्स्ट सेकंड थर्ड में गैप कितना।
हाँ, काफ़ी गैप है।
अब ह्यूंडई का जो है कि अराउंड फोर्टीन परसेंट मार्केट शेयर है, तो सैंतीस लाख में से चौदह परसेंट ह्यूंडई का है और thirteen percent thirteen point nine percent आपका टाटा का है।
हम्म हम्म
इसमें सबसे बेस्ट टाटा है, because Tata did not exist in this top five. अगर रियल स्टोरी है जो
जो जिन्होंने एक्चुअल में लैडर जो क्लेम क्लाइम किया है,
बिजनेस स्कूल्स में पढ़ाना चाहिए, बिल्कुल जो जो स्कूल्स में पढ़ाना चाहिए कि कैसे आपको जिस जिस गाड़ी को you know बहुत लोग बोलते थे कि इंडिका का ब्रांड है, ट्रक वाला ब्रांड है, उन्होंने जिस तरह से इसको किया है एग्जीक्यूट, वो तो I think they are the highlights.
हम्म।
उनका market share 14% is is stellar.
हम्म।
और उसका मेन रीज़न आप जो कह रहे थे उस पर आते हैं। एक तो उनको ये समझ आ गया कि safety is safety could be one angle जिस पे हम सेल्स बना सकते हैं।
जिस पे हम खेल सकते हैं,
एक भी गाड़ी नहीं है उनकी जिसके एनकैप रेटिंग्स ख़राब है।
जो हल्की हम्म।
आपको पसंद हो टाटा या नहीं पसंद हो डजेंट मैटर, बट ऐसी कोई गाड़ी नहीं है जिसके एनकैप रेटिंग्स ख़राब है। दूसरी चीज़ क्या है, उनकी भी मारुति वाली सेकंड स्ट्रेटजी इज हर सेगमेंट में आप कवर करिए, एक गाड़ी मैप कर दीजिए ताकि मारुति को they give the run for the money.
जो उन्होंने अब कर दिया है,
तो हर सेगमेंट में नीचे से लेके ऊपर उठा लीजिए आप, गाड़ियाँ उनके पास है। अब तो कर्व भी लॉन्च हो, जो आपकी सब कम्पैक्ट एसयूवी आई,
कर हो जाएगी 24, uh, लास्ट ईयर, 25th फर्स्ट ईयर।
वो एक गैप था, वो भी वो फिल कर ही रहे हैं।
हम्म।
ईवीज में उनकी लीडरशिप है, वो तीसरा रीज़न है कि ईवी में उनका फर्स्ट मूवर एडवांटेज है। सप्लाई चेन बड़ा स्ट्रॉन्ग है, टेक्नोलॉजीज भी बड़ी अच्छी हैं, पार्टनरशिप्स भी अच्छी हैं, और चार्जिंग नेटवर्क्स भी टाटा पावर के थ्रू वो बिल्ड कर रहे हैं।
हम्म। अब वो इंफ्रास्ट्रक्चर धीरे धीरे डेवलप हो ही रहा है वो तो।
तो और, और ईवीज में अमन एक चीज़ जो आप ग्लोबली सीखिएगा वो ये है कि ईवी गाड़ी खरीदना is not success, charging station ज़्यादा सक्सेस। आपकी चार्जिंग स्टेशन की डेंसिटी कितनी है। तो जैसे टेस्ला भी यही करती है कि गाड़ी भी बेचती है और चार्जिंग नेटवर्क्स भी बिल्ड करती है ताकि ओवरऑल एक्सपीरियंस ब्रेक नहीं हो ड्राइवर का या कंज्यूमर का। टाटा भी वही कर रही है। तो ये दो तीन रीजंस हैं जिसकी वजह से इन्होंने बहुत अच्छा किया।
सजल, ईवी पे बात चल रही है तो इसमें मैं अपना एक छोटा सा एक पॉइंट रखना चाहूँगा। पीछे हमने ऑलमोस्ट एक महीना पहले कम्युनिटी पोस्ट में एक क्वेश्चन डाला था कि आप ईवी व्हीकल्स में कौन सी ईवी जो है बेसिकली लेना चाहेंगे। तो there are 2-3, uh, brands, X U V 400 आ गई है अब आ, जो आ रही है, नेक्सॉन है, एम जी जेड एस है, बी वाई डी है। उसके अलावा लास्ट एक ऑप्शन मैंने रखा था कि still want to buy the, uh, ICE vehicle, and you you will be shocked to see 45% of the people has said कि हम लोग अभी भी आइस व्हीकल लेंगे। और बाकी जो और बाकी जो लोग हैं, मैं स्क्रीन पे वो स्क्रीनशॉट लगा दूंगा जो basically more than 1000 people has voted for that particular community post, और उस, उसमें से, अ, 45% हैज वोटेड कि हम, हम अभी भी, अ, नॉर्मल पेट्रोल डीजल गाड़ी ही लेंगे, आइस व्हीकल ही लेंगे।
I am also one of them, मैं भी एक्सप्लेन कर सकता हूँ। मेरा, मेरा भी, मैंने तो वो रीज़न बहुत सिंपल है
तो वो क्या रीज़न है फिर? अगर हम कहते हैं एक तरफ के आने वाला टाइम फ्यूचर जो है वो ईवीज का है, देन, देन स्टिल 40 पर, मैं इसको 50% मान के अगर चलूँ तो still half of the people are saying कि हम लोग आइस व्हीकल लेंगे।
जी। इसके साथ एक ये भी बोलना ज़रूरी है कि आगे ये शायद इक्वेशन चेंज हो पाँच साल में, लेकिन आज के डेट में जो आप कह रहे हैं बहुत सही बात है। मैं भी उसी ब्रैकेट में हूँ, मैं भी उस सर्वे का वही जवाब देता जो बाकी लोगों ने दिया है।
Okay,
Reason cost of ownership है वन। मैंने ये गाड़ी खरीदी, मुझे ये गाड़ी साढ़े पंद्रह में पड़ी। मैंने सोचा अगर मैं अगले तीन साल इस गाड़ी को चलाऊंगा पेट्रोल लगा के, तीन लाख रुपए का अगर मेरा रनिंग है अराउंड दस से पंद्रह किलोमीटर पर डे, तो मैं अगले तीन साल तक चला सकता हूँ at a cost of two and half to three lakhs extra on top of the fifteen lakhs. तो फिफ्टीन प्लस एटीन प्लस थोड़ा बहुत जो सर्विस सेंटर, टायर वायर ये वो मिला जुला के ईवी की कॉस्ट से कम पड़ेगा।
तो वो आपको ईवी की कॉस्ट से फिर भी कम पड़ेगा।
तो there is no reason for मेरे आई आई थिंक अगर आप अपने लोगों से पूछे तो ये ओनली फैक्टर है और ये बदलेगा अमन।
Is this the only factor?
मैं क्योंकि अब टियागो की एंट्री लेवल पे ईवीज आ रही हैं, सिट्रोन ने
हाँ डेफिनेटली। हम्म। दस लाख में, दस से ग्यारह लाख में उन्होंने उतार दिया गाड़ी।
सिट्रोन भी उतार रही है।
हाँ आ गई है, आ गई है।
हाँ, सिट्रोन की आई गई बुकिंग शुरू हो गई है। आपकी नेक्सॉन का तो अपना रिकॉर्ड देखा ही है आपने, तो अब तो आपको
टियागो की first day booking twenty thousand cross कर गई थी,
दस से बीस लाख में अब आपको काफ़ी ऑप्शंस मिलेंगे। तो ये इक्वेशन चेंज करेगा, उससे इसलिए होगा बिकॉज सब लोग करेंगे ईवीज, तो चार्जिंग स्टेशन बढ़ेंगे, तो डेंसिटी बढ़ेगी, सर्विस कॉस्ट में लो होगा, तो फिर affordability cost of ownership automatically कम हो जाएगी। असली टेस्ट ईवी का होगा अमन, मतलब मजाक की बात कह रहा हूँ, अगर आप इंडिया के टीयर टू, थ्री और विलेजेस विलेजेस को अगर आप कन्विंस कर दें, बिकॉज अपनी पॉपुलेशन के सत्तर परसेंट लोग आज भी उसी वर्ल्ड में रहते हैं, तब जाके तो कॉस्ट ऑफ ईवी कम होगा, बिकॉज बिकेंगी ऑल्टो की तरह गाड़ियाँ जैसे पहले बिकती थी।
वहां तक पहुंचा पाए तो। हम्म।
Otherwise this will remain very costly. तो अभी तो ये this is a good marketing stunt कि you know we are future forward and we are aligned to the future of the world and all of those things, but rubber has to meet the road at some point.
ठीक है। Hyundai आपको क्या लगता है क्या फ्यूचर है अभी इंडिया में?
नहीं, ह्यूंडई का तो बहुत सॉलिड है। मैं आपको अगर आ, मैं अभी ये नंबर्स देख रहा हूँ जनवरी 2022 से अभी तक आ, अगर आप देखें तो 44,000, 44,000, 44,000, 44, 42, 49, 50, 49, 49, 48, 48, 38 consistent sales. इसका ये आपको एक चीज़ इंडिकेट करता है कि word of mouth has been attained. आपकी क्रेटा हो गई, आपके जितने भी आई टेन हो गई, आई ट्वेंटी हो गई, तो इनके पोर्टफोलियो में जो भी चेंजेस होगा वो बस इतना होगा कि हाँ कंज्यूमर सेंटिमेंट इस तरफ जा रहा है तो इधर चले जाओ, ये यहाँ पे इस टाइप की गाड़ी लॉन्च कर दो। लेकिन as a brand I think they are here to stay and every car that they will launch is going to do well. Entry level पे तो I don't think they will do well for the reasons we have discussed before. वहाँ पे इनकम इश्यूज हैं, एंट्री एक्सेसिबिलिटी ऑफ कंज्यूमर्स वो सब है, but compact S U V, sub compact S U V में they will continue to do.
तो एंट्री लेवल सेगमेंट है आई, जो बेसिकली आई टेन जिसकी बात करें, दस साल पहले जब मैंने आई टेन ली थी तो चार लाख रुपए में आ गई थी। आज जो आई टेन आप देख रहे हैं सामने खड़ी है, नई नया वेरिएंट है, सात लाख रुपए, साढ़े सात लाख रुपए से कम नहीं है आई टेन।
जी, तो एंट्री लेवल एंट्री लेवल पे there be lot of fragmentation, it is very easy to move to these kinds of cars.
मतलब
But मुझे लगता है कि क्रेटा हो गई या उनकी जो सिस्टर कंपनी है किया, उनकी जो पोर्टफोलियो हो गई वेल सीमेंटेड।
वो वहाँ पर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, वहाँ ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है वो।
हाँ सी, हाँ कम्पैक्ट एसयूवी में तो उनका कोई एसयूवी में कोई तोड़ नहीं है।
वही वाली बात है कि लोग बिना टेस्ट ड्राइव लिए क्रेटा लेनी तो क्या ही टेस्ट ड्राइव लेनी है, सेल्टोस लेनी तो क्या टेस्ट ड्राइव लेनी है।
क्या टेस्ट ड्राइव आपको अब गाड़ी निकलो तो आपको हर जगह दिख जाएगी। Information gap between when I am thinking to buy a car to when I go to the you know dealership, उसमें काफ़ी इन्फॉर्मेशन गैप है और आप लोग वो फिल करते हैं, क्योंकि मैं आपसे काफ़ी चीज़ें सीख सकता हूँ।
तो मुझे ऑटो एक्सपो के लॉन्चेस की ज़रूरत नहीं।
क्या या एक टाइम था जब लोगों को वही एक एक पॉइंट ऑफ सोर्स था जहाँ पर इंफॉर्मेशन मिलती थी।
उस टाइम पे वो अच्छा था, वो एक चैनल था जहाँ पे आप जाते थे, आप पढ़ते थे। आज के डेट में मैं अगर आपका चैनल देखूँ, मुझे सारी गाड़ियों की इन्फॉर्मेशन है। और उससे अच्छी बात क्या है, आप सेल्स भी नहीं करते, आप तो रियल ओनर्स को बुला के उनकी बातें हमें कम्युनिकेट करते हो, तो मेरे लिए वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैं सीधे जाके फिर ट्रस्ट के तरीके से गाड़ी खरीद सकता हूँ ना, ना ट्रस्टफुल।
हम्म। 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 अनबायस तरीके से बिल्कुल बनाएगा।
तो वो इन्फॉर्मेशन क्या आप लोग जैसे लोग, बैरन मोटर, ये सब लोग फिल कर रहे हैं, तो इसलिए ऑटो एक्सपो की अब वो रेलेवेंस उतनी रहेगी नहीं। तो एनीवे, तो ह्यूंडई टाटा की तो स्टोरी ये है। फिर महिंद्रा आप देखिए, महिंद्रा ने अराउंड टोटल नंबर फोर, फोर फाइव ये सब कंबाइन कर देते, महिंद्रा साढ़े तीन लाख, किया आपकी ढाई लाख, टोयोटा आपकी एक साठ, और इनकी भी सबकी ग्रोथ हुई है और ये आठ, छः और चार परसेंट का मार्केट शेयर है इनका। और इनका मार्केट शेयर जो है, अगर आप पिछले साल के कंपैरिजन में देखिए तो कुछ का ग्रो हुआ है, कुछ का कम हुआ है।
किन का कम हुआ है?
महिंद्रा का महिंद्रा का ग्रो हुआ है, आ, आपका किया का श्रिंक किया है, और आपका टोयोटा जो है वो ग्रो किया है, मतलब बहुत कम अभी मार्जिनल।
मार्जिनल है, बिल्कुल ऑलमोस्ट सेम ही है।
जी जी जी, मार्जिनल मतलब कि मतलब आठ नौ हज़ार गाड़ियाँ एक्स्ट्रा बिकी है इन ऑल these cases.
यहाँ पे मैं सबसे पहले सजल बात करना चाहूँगा महिंद्रा के लिए। महिंद्रा की जो मार्केटिंग स्ट्रेटजीज हैं वो बहुत ज़्यादा पुश करते हैं बेसिकली अपनी चीज़ों को, एक हाइप क्रिएट करते हैं पूरा मार्केट में। स्कॉर्पियो आनी थी उससे पहले ज़बरदस्त हाइप क्रिएट हुआ, थार के लिए उनका बहुत ज़्यादा, मतलब हर हर प्रोडक्ट के पीछे उनकी ज़बरदस्त मार्केटिंग रहती है।
ज़बरदस्त मार्केटिंग होती है। थार एक लेगेसी आइकॉनिक प्रोडक्ट है, तो वो वो हो गया।
हम्म।
आपका जो एक्सयूवी एक बहुत अच्छा लेगेसी आइकॉनिक प्रोडक्ट है, 500 सीरीज़ जो था, जो बहुत ही चला, तो उसका फॉलोअप 700 हो गया।
सेवन हंड्रेड में
तो पोर्टफोलियो और द वर्ड एक्सयूवी जब आप उसको 300 में ले आए, और वो गाड़ी भी अच्छी है, फाइव स्टार रेटेड है, मतलब उसकी रेटिंग भी अच्छी है, परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है, अभी उसकी टर्बो वर्जन भी आई है, ईवी भी आई है, तो वो हो गया।
एंड परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है,
दूसरी चीज़ जो बहुत लोग बात नहीं करते हैं वो है आनंद महिंद्रा। इस ब्रांड के साथ एक ऐसे इंसान जुड़े हुए हैं जिनकी पब्लिक में, सोशल मीडिया पे और पब्लिक में प्रेजेंस बहुत ही रिस्पेक्टेबल है, सोशल कॉजेज़ को लेके, तो उसका भी थोड़ा बहुत स्पिल ओवर इफेक्ट इन गाड़ियों के सेल्स के डिसीजन मेकिंग पे हंड्रेड परसेंट इम्पैक्ट कर।
प्रेजेंस सोशल कॉजेज़ को लेकर। ऑब्वियसली जैसे रतन टाटा जी का जो सर का जो नेम है वो चलता है कि भाई लोग उनकी रिस्पेक्ट करते हैं और कहीं ना कहीं वो भी एक बहुत बड़ा फैक्टर बनता है।
बिल्कुल बिल्कुल। और फिर टाटा और महिंद्रा में मेक जो India India made in India वाला जो है वो फैक्टर आजकल बहुत ज़्यादा एट प्ले है।
made in India जो factor, and they are offering a good products, ऐसा नहीं है कि सिर्फ हाँ।
Plus they are ऑफरिंग गुड प्रोडक्ट्स. देखिए महिंद्रा और टाटा का, बस टाटा का जो आप सुनेंगे, आप तो ज़्यादा सुनते होंगे कि थोड़ा आफ्टर सेल्स है, और महिंद्रा का भी थोड़ा सा वहाँ पे rattling sounds after a year of ownership and after sales is little bit choppy.
हम्म।
But otherwise महिंद्रा की strategy is like आईफोन की स्ट्रैटेजी कि मेरे पोर्टफोलियो में दो से तीन गाड़ियाँ होगी और मैं उन दो से तीन सेगमेंट्स में अपनी लीडरशिप करूंगा।
Mahindra और टाटा में डिफरेंस क्यों है? हम्म।
I should be known as an SUV company.
मेरी सेल्स चाहे गिर जाए बट मेरा जो है वो जो
हाँ, अब देखिए के वी के यू वी आई चली गई क्योंकि that was a wrong mistake. आपकी इमेज एस यू वी की है, आप बड़ी चौपी मस्कुलर गाड़ियाँ बनाते हैं और सालों से बना रहे हैं।
उनकी जो नंबर वन कार है वो बोलेरो है।
हाँ, सारी गाड़ियों का स्टांस है, प्रेजेंस है, they are not Mercedes but they मतलब they will make you look in their direction. तो महिंद्रा की स्ट्रेटजी वो है, टाटा की स्ट्रेटजी मारुति वाली है, be present in all segments, try to capture the share of market, be first mover and take advantage of the made in India wave.
या यहाँ पर सजल मैं एक एक कंपैरिजन आपसे डिस्कस करना चाहूँगा नेक्सॉन और एक्सयूवी 300 का। सेम सेगमेंट की कार है, same five star rated cars है, इंजन परफॉर्मेंस भी ऑलमोस्ट सिमिलर है, हालांकि एक्सयूवी 300 का थोड़ा बेटर है as compare to Nexon, but sales की बात करें तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है।
जी ji बिल्कुल।
मतलब पंद्रह चौदह से पंद्रह हज़ार गाड़ी हर महीने नेक्सॉन बिकती है और तीन हज़ार गाड़ी बिकती है एक्स यू वी 300।
हाँ, अगर आप किसी भी डीलरशिप के पास चले जाएं और नेक्सॉन बोले कि भाई मेरे को नेक्सॉन लेना है, तो वो आपको दस से ऊपर वेरिएंट्स दिखाएगा, पच्चीस से ऊपर वेरिएंट्स हैं उस गाड़ी के।
पच्चीस से ऊपर मेरे
इसका मतलब क्या है, मैं कितना भी इरिटेटिंग कस्टमर हूँ, एक ना एक ऑप्शन नेक्सॉन का मेरा बढ़ जाए। मुझे सनरूफ नहीं चाहिए, कुछ और चाहिए, मुझे ये नहीं चाहिए, मुझे वो चाहिए। तो जो वेरिएंट डेंसिटी है उस कार की, that helps the consumer lock in to Nexon.
साढ़े सात लाख से लेकर पंद्रह साढ़े पंद्रह लाख तक जाती है।
और पच्चीस वेरिएंट है, मतलब पाँच लाख के वेरिएशन में पच्चीस वेरिएंट हो गए, तो आप
हम्म। सात लाख के वेरिएंट, साढ़े सात से साढ़े पंद्रह, आठ लाख के
आठ लाख के वेरिएशन के अंदर पच्चीस वेरिएंट डेंसिटी है आपकी, तो आपने सबको कवर कर लिया, कोई आपके यहाँ दुकान से जाएगा ही नहीं। अब दूसरी तरफ एक्स यू वी थ्री हंड्रेड देख लीजिए, पहले चार वेरिएंट थे, पहले चार वेरिएंट थे, अब वो भी कम कर दिए,
W four, W six, W eight, W ten, कॉस्ट बढ़ा दी, फीचर्स कम कर दिए,
कॉस्ट बढ़ा दिए। और मुझे लगता है उसका रीज़न ये भी था बिकॉज जो इनकी मोर एक्सपेंसिव कार्स जो ये लॉन्च कर रहे थे सेवन, वो उसको वो डेडिकेट करना चाहते थे capacity.
वो चाहते हैं कि वो बिके।
And this brings me to the point about you know manufacturers having the back end to produce those many cars.
Let's talk let's talk about that also.
Yeah, yeah. And then now we are coming to uh, those smaller players. तो जैसे आप अब स्मॉलर प्लेयर्स में कौन कौन हो गई आपकी, जैसे कि अब आपके हो गए स्कॉडा, एम जी, वॉक्सवैगन, इनका शेयर अराउंड एक से डेढ़, एक से सवा एक परसेंट है, fifty three thousand, forty eight thousand and forty two thousand का। इनके पास चार से पाँच गाड़ियाँ होती हैं। जैसे एम जी का अगर आप देख लीजिए तो चार से पाँच गाड़ियाँ हैं। अब इनके साथ निसान है, निसान के पास एक गाड़ी है, इनका market share around point nine three percent है।
दो गाड़ी ना?
मतलब किक्स है, बट कि अगर आप किक्स प्लस मैग्नाइट करिए तो ninety percent, ninety nine percent sales जो है वो मैग्नाइट,
मैग्नाइट है, तो ठीक है, आप इसीलिए कंसिडर कर रहे हैं ओनली मैग्नाइट, ठीक है।
ओनली मैग्नाइट। अब एम जी का जो मार्केट शेयर है वो वन पॉइंट टू सेवन परसेंट है अमन, निसान का पॉइंट नाइन थ्री परसेंट है। एक परसेंट मार्केट शेयर एक गाड़ी से निसान निकालती है
और वो एक गाड़ी से पांच गा, पांच गाड़ियों से एक परसेंट।
और वो पांच गाड़ी से एक परसेंट निकालते हैं एम जी।
आ, एम फिर स्कोडा आप ले,
So you mean to say Nissan is doing better as compare to MG?
हाँ मुझे लगता है कि निसान के टेबल आज लीडरशिप बैठ के इस बात पे तो खुश होगी कि वो किसी तरह से एक परसेंट एक गाड़ी से ही निकाल ले।
सर्वाइवल के लिए बहुत है।
हाँ, उनकी स्ट्रैटेजी थोड़ी डिफरेंट है अमन, क्योंकि वो they also export to seventeen eighteen markets और बहुत सारी गाड़ियाँ जो आउट ऑफ सर्कुलेशन हमारे यहाँ हैं वो बाकी मार्केट्स में अभी भी अट्रैक्टिव हैं।
हम्म।
सनी हो गई, माइक्रा हो गई, बहुत सारी गाड़ियाँ चेन्नई से निकल के ग्लोबली।
इंडियन मार्केट में प्रेजेंस के लिए, सर्वाइवल के लिए इनफ है एक परसेंट?
हाँ, मुझे मुझे तो
एक्सपोर्ट के लिए होता रहेगा, ऐसा तो सीन नहीं होगा जो फोर्ड के साथ हुआ।
नहीं नहीं, बिकॉज देखिए फोर्ड का पूरा जो स्ट्रैटेजी था was India.
हम्म।
General Motors, Ford, उन्होंने इंडिया पे बेट किया था। निसान का बहुत अच्छा टू प्रॉन्ग स्ट्रैटेजी है, export and while exporting serve India.
तो वो रिलाई नहीं करते इंडिया पे,
हाँ, मैं rely would be a strong word, but yeah मतलब आप कह सकते हो उस तरह से कि let's say that everything stops in India, they are still exporting, and let's say that if all the exports stop, they can serve, they can turn their complete attention to India.
उनको इफेक्ट नहीं, उनको इफेक्ट नहीं करेगा वो।
So that ways they are very, uh, मतलब सेल्स पॉइंट ऑफ व्यू से आपको दिखेगा नहीं, but export point of view से they are very strong.
तो एमजी की क्या स्ट्रेटेजी रहती है?
MG तो पूरी तरह से इंडिया सेंट्रिक है। एमजी ने तो अभी शुरू किया है, इन्वेस्टमेंट्स अनाउंस किए हैं बहुत सारे, आपने देखे होंगे उन्होंने
टू थाउजेंड करोड़ रुपीज़ की आर एन डी उन्होंने अनाउंस की है।
अभी अनाउंस की है, तो उनका तो strategy is not like Nissan. और पाँच गाड़ियाँ छः गाड़ियाँ हैं, उसमें उनका वन पॉइंट मैंने कितना बताया था आपको, one one point two seven का शेयर है।
One point two seven.
तो अब पांच गाड़ियों में अब आप वन परसेंट कर रहे हैं तो फिर आप देखिए आगे उनका क्या होगा क्या नहीं होगा। उनका मुझे उतना स्ट्रॉन्ग फुटिंग नहीं लगता, even though cars are good, क्योंकि I am just going by the data.
हम्म।
Nissan का क्या है कि अगर कुछ होगा भी तो they have plan A plan B, ये मेरी रीडिंग है।
अभी फ्यूचर क्या है निसान का?
अब तो देखिए, अब जो चीज़ मुझे सरप्राइजिंग लगती है, जो मैंने पिछली वीडियो में कहा था कि जो मार्केट टेस्टिंग एक्सट्रेल और इसकी कर रहे हैं, जिस स्पीड से कंपनीज फेसलिफ्ट्स और नई कार्स लॉन्च कर रही हैं पर मंथ, अगर आप कैलकुलेट करिए तीन से चार गाड़ियाँ कुछ ना कुछ अनाउंस।
उन्होंने छः महीने पहले रिवील अनवील कर दी, बट लॉन्च अभी भी नहीं हुई है।
हाँ हाँ, मुझे लगता है कि उस स्पीड से वो नहीं कर, फिर मुझे कहीं ना कहीं लगता है वो उनके मार्केटिंग भी उतना हाँ उतना स्ट्रांग नहीं है।
स्ट्रेटेजी के मे बी उनकी स्ट्रेटेजी हो सकती है।
कार्स या बहुत अच्छी हो सकती है, अगर अगर वो चाहे तो बिल्कुल प्रायोरिटी, बिकॉज मार्केट में एब्जॉर्प्शन तो है, जैसा मैंने आपको बताया पेनिट्रेशन सोलह परसेंट है, तो there is a vast market to tap.
दूसरी चीज़ उन्होंने प्रोडक्ट उतारा, ऐसा नहीं है कि मार्केट ने उनको रिजेक्ट कर दिया, मार्केट ने लिया, मैग्नाइट अच्छी खासी बिकी है, तो ऐसा नहीं है कि प्रोडक्ट आया और चला नहीं तो कंपनी इज़ नॉट इंटरेस्टेड, ऐसा भी नहीं है।
हाँ हाँ बिल्कुल, बहुत अच्छे प्रोडक्ट्स तो बहुत अच्छे, मैं तो ओन करता हूँ, मैंने हमने बात भी की है इस, मुझे तो लगता है कि उनके पास बहुत अच्छे गाड़ी,
हाँ यार, ये तो ये तो मैं कहूँगा काफ़ी अंडरडॉग गाड़ी निकली, क्योंकि जिस हिसाब से इसमें परफॉर्मेंस है, जो बिल्ड क्वालिटी है, जो जि, जिस तरीके की इसकी परफॉर्मेंस रहती है, उस हिसाब से उतनी बिकी नहीं है।
अंडरडॉग गाड़ी
और वो बहुत सी गाड़ियाँ ऐसी, टोयोटा की एक और गाड़ी आती थी, वो भी I not remember the name, वो बहुत अच्छी गाड़ी थी लेकिन वो इंडिया में नहीं बिकी, तो ऑल टुगेदर उनको बंद करनी पड़ी।
नहीं बिक, बिल्कुल।
ऐसे ही हम टाटा की हेक्सा की बात करें, वो प्रॉपर एक एसयूवी कार थी, वो बहुत अच्छी गाड़ी थी, पर वो नहीं बिकी।
हेक्सा हो गई, बहुत अच्छी गाड़ी है।
तो ऐसी होता है, मैं इसको ये नहीं, बट मैग्नाइट तो बिकी है।
नहीं बट निसान का ये है, अगर वो देखिए इनका एस्पिरेशन और उनका इंटेंट तो है, जो अगर आप सुनेंगे कम्युनिकेशंस में जो एमडी साहब बोलते हैं तो इंटेंट तो है, लेकिन जिस स्पीड से, जिस वेलोसिटी से आपको पेनिट्रेट करना है वो अभी मुझे नहीं लगता है।
वो नहीं कर रहा।
Nissan, Volkswagen, Skoda, MG, Jeep, Citroen अभी ये बैक एंड क्रिएट कर रहे हैं, क्योंकि इनका बैक एंड जो सप्लाई कैपेसिटी उस तरह से नहीं है जो टॉप फोर फाइव की। तो ये एक चिकन एंड एग प्रॉब्लम होती है कि आपने गाड़ियाँ आपको बेचनी है, उसके लिए आपको बैक एंड क्रिएट करना पड़ेगा, supply relationships, capacity building, factories. उसका जो बिजनेस केस होगा वो तब आएगा जब आप एक फोरकास्ट दें कि इतनी सेल्स हो सकती है इस मार्केट में, तो और अगर वो सेल्स होंगी तब आपका वो बिजनेस केस अप्रूव होगा।
हम्म।
It is a chicken and egg problem.
So Skoda Volkswagen की अगर स्पेसिफिकली बात करें सजल, तो बड़ा बड़ा ब्रांड है, मतलब बड़ा ब्रांड इन सेंस में अगर हम उनकी सारी ब्रांड्स को कम मर्ज कर दें तो एक ऐसा है कि बहुत सारी लग्जूरियस ब्रांड भी उन्हीं की फॉक्सवैगन फैमिली के अंडर ही आते हैं।
जी जी जी।
मतलब उनके पास इंडिया से एक्सपोर्ट करने के लिए यहाँ पे प्लांट्स हैं जो बेसिकली कार्स एक्सपोर्ट जैसे निसान के जाते हैं, वैसे इनके भी एक्सपोर्ट हाउसेज हैं जो बेसिकली कार्स एक्सपोर्ट होती है।
बिल्कुल बिल्कुल।
इंडियन मार्केट को लेके अभी ये थोड़ा सा पिछले एक दो सालों से सीरियस भी है।
इनका एक
कुशाक को उतारा उन्होंने, स्लाविया उतारी, वर्टस उतारी, टाइगन उतारी, तो वो थोड़े सीरियस भी लग रहे हैं।
हाँ।
बट अगेन मार्केट शेयर उतना कम क्यों है अभी?
मार्केट शेयर उनका यही है कि अगर आप हिस्टोरिकली स्कॉडा की कार्स देखिए, हिस्टोरिकली मतलब लास्ट दस साल में देखिए, तो आपको कॉस्ट ऑफ ओनरशिप थोड़ी ज़्यादा है, बिल्ड क्वालिटी मतलब निसान, स्कॉडा, वॉक्सवैगन के ना एक डिफरेंट कस्टमर परसोना है जो खरीदता है वो।
कॉस्ट ऑफ ओनरशिप ज़्यादा, तो वो ही गाड़ी खरीदता है,
हाँ, और वो प्राइस को उतना फैक्टर नहीं करता।
फिर फैक्टर नहीं, मायना माइलेज फैक्टर करती है उनके लिए।
आप मुझे ये बताइए कि स्कॉडा की कौन सी एंट्री लेवल कार थी पहले? कभी नहीं थी। जो भी गाड़ी उन्होंने उतारी वो महंगी थी।
प्रीमियम में आती थी एक तरह से।
तो वो जो वो बड़ा निश मार्केट है, वो छोटा मार्केट है, और वो लोग ही इस इन गाड़ियों को ज़्यादा प्रेफर करते हैं। ऐसे जो मारुति में वो tend to be tend to stay with Maruti, Hyundai वाला maybe he will try, Skoda, Nissan, इन लोगों का ना कस्टमर पर्सोना डिफरेंट है और इसकी वजह से इनकी लिमिट डिफरेंट। दूसरी चीज़ क्या है ना, I think the conversation they have in their office is कि क्या हमें मारुति की तरह एंट्री लेवल भी उतारना चाहिए, which is not their strategy. Just like Mahindra wants to be the name in SUV, Volkswagen and Skoda want to be the name with premium feel, good build quality, good German performance, you know, uh, and Czech performance, मतलब Skoda is Czech.
hmm.
उनकी वो है कि मैं अपने वर्टिकल के अंदर ही लीडरशिप इस्टेब्लिश करूँ।
And what about the Citroen? Citroen तो एक पुराना ब्रांड है, इंडिया में नया आया है, they are doing good also.
कि सिट्रोएन तो वो ग्लोबली मतलब यूरोप में तो बहुत ही पॉपुलर ब्रांड है। एक चीज़ और आपको नोट करनी चाहिए कि Citroen is part of a larger group, Stellantis, तो उसमें इकॉनमीज ऑफ स्केल है।
जीप को भी आई थिंक
जी, स्टेलांटिस भी uh, वो आता है, तो वो उनका as a group they have economies of scale, the cost to manufacture is low, so उनके लिए it is simply you know वहाँ से उठाओ, लिफ्ट एंड शिफ्ट है कि आपने सारी टेक्नोलॉजीज उठाई, आपने ट्रांसफ़र कर दिया और आप यहाँ पे असेंबली या manufacturing over a period of time आराम से कर सकते हैं।
काफ़ी बड़ा है, शिफ्ट कर दिया।
तो that is the advantage they have. And मुझे तो लगता है कि काफ़ी अच्छी सोच रहे हैं वो एयर जो ए, ए, मतलब सिट्रोएन सी फाइव जो उन्होंने उतारी, हाँ, that was a good good tactic कि आपने पहले एक बहुत अच्छी गाड़ी उतारी, आपको पता है कि सेल नहीं करेगी, लेकिन आपने एटलीस्ट थोड़ा रिकॉल क्रिएट कर लिया।
It's a good car basically. आपने अपने पोटेंशियल दिखाया कि हम लोग यहाँ स्टैंड करते हैं, ये हमारी कैपेबिलिटी है।
मतलब वीडियोस हैं जहाँ पे ऐसे स्टारबक्स का वो रखा हुआ है और गाड़ियाँ चल रही हैं, इतना ब्यूटीफुल सस्पेंशन है कि वो गिरता नहीं है पानी, तो आपने वो कर लिया। उसके बाद आपने बैक एंड बिल्ड किया और अब आप सी थ्री उतार रहे हैं which is at a very good
Now C three is also launch in electric also.
plus they are very humble. अभी तक जो एम डी साहब हैं और जो बाकी लोग हैं दे आर वेरी हम्बल. जैसे कि उन्होंने सी थ्री उतारी तो उन्होंने ये नहीं कहा कि वो एस यू वी है, बोले हैच है।
उन्होंने बोला हैचबैक है, प्रीमियम हैचबैक है।
हाँ, और उनकी स्टडी भी ऐसा लगता है
यही यही एक फैक्टर है। बाकी अगर यही कोई ब्रांड अगर कोई उतारे, जैसे टाटा पंच है, अगर आप देखें तो वो उनको उसको माइक्रो एसयूवी बोलते हैं।
हाँ, क्योंकि उनका उनका क्या है ना कि वो एस्पिरे आपके आपके माइंड में क्या चल रहा है उसको मैच करते हैं विद प्रोडक्ट। इनका क्या है कि ये ये सिर्फ वो नहीं करते, ये क्या करते हैं कि ये आपको समझने की कोशिश करेंगे और उस हिसाब से कुछ आपके लिए उतारेंगे, and they are very humble about. Maruti का क्या है कि अरे यार ये ईवी आ रही है, चलो एक ईवी उतारो। टाटा भी देखेगा यार ये आ रहा है तो ये उतार, एंड वो कर सकते हैं वो capacity.
They have the potential also to invest that
मतलब अब जैसे अब निसान है, मैग्नेट उतार रही है, सपोज करिए कि सी मतलब एक नेक्स्ट गाड़ी उतारनी है, जैसे किक्स का रिप्लेसमेंट ही हो गया, तो आपको पूरा फैक्ट्री चेंज करना पड़ेगा। प्लस निसान और रेनो जो है वो शेयर करते हैं, तो आपको काफ़ी रीटूलिंग करनी पड़ेगी, वो कॉस्टली होगा।
शेयर करते हैं।
तो उसका बिजनेस केस क्या है कि आप इतना सेल कर पाएंगे नई कार को, तो वो सारे कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं। एंड आई थिंक ये सिट्रोन काफ़ी अच्छे से मैनेज कर रहे हैं।
ठीक, तो सजल इसको अब थोड़ा सा कंक्लूजन की तरफ अगर लेके चलें तो हमने सारे ब्रांड्स की बात कर ली, एक एक ब्रांड्स हमने सारे कवर कर लिए। उन ब्रांड्स की भी बात करें जहाँ आपको लगता है कि कुछ थोड़ा सा आने वाले टाइम में जिनके लिए थोड़ा रिस्की रह सकता है। अब डेटसन है, Datsun has all of a sudden has announce के ठीक है हम लोग जा रहे हैं। फोर्ड का भी यही कुछ ऐसा हुआ, Ford was a big shock for the Indian community. हालांकि डेटसन से इतना फ़र्क नहीं पड़ा, लेकिन स्टिल एक ब्रांड जाता है तो फ़र्क पड़ता है।
जी।
जनरल मोटर्स का अगर हम केस ले लें, ऐसे जो ब्रांड पिछले दस सालों में गए हैं, क्या रीज़न लगता है आपको कि
फोर्ड, जनरल मोटर्स, मुझे लगता है उनका टाइमिंग इशू था। एक तो उनकी गाड़ियां बड़ी अच्छी थी, आज के डेट में बहुत चलती, लेकिन जिस टाइम पे उन्होंने लॉन्च की, कहीं ना कहीं जो हमारा वॉलेट साइज था उस टाइम पे कंज्यूमर्स का उतना बड़ा था नहीं। दूसरी रीज़न ये थी कि आ, हर सेगमेंट में वो प्रेजेंट नहीं थे। आ, अगर वो प्रेजेंट थे तो अपडेट नहीं किया उन्होंने।
टाइम के साथ उन्होंने अपने आप को अपडेट नहीं किया? बेसिकली हमने अगर हम फोर्ड इको स्पोर्ट की बात करें तो शुरू से एंड तक उनका वही एक सेम हो रहा,
इको स्पोर्ट ले लीजिए, सेम ही है। जो अपना कंज्यूमर है इंडिया का ना, उसको फ्रेशनेस चाहिए, हाँ, एटलीस्ट न्यूज़ तो चाहिए, राइट।
हर छः महीने एक साल में उनको फेस लिफ्ट चाहिए।
और वो सारी चीज़ें ये लोग नहीं करते थे। इको स्पोर्ट, रेनो डस्टर देख लीजिए, इतनी बढ़िया गाड़ी
बेसिकली मेरे को लगता है शायद एसयूवी वाला जो कंसेप्ट है, हाँ हाँ,
उन्होंने क्रिएट किया, इको स्पोर्ट और डस्टर ने क्रिएट किया। तो एक रीज़न उनकी रिफ्रेश रेट, दूसरी रीज़न उनकी टाइमिंग। उस टाइम पे मार्केट में सेडान्स और स्मॉलर कार्स, हैचबैक्स का वेव था, तो वो उस टाइम पे फिट नहीं हुए। तीसरी रीज़न ये थी कि उन्होंने जो गाड़ियाँ उनकी सेल्स जो थी वो काफ़ी थिन थी। आ, मैं अक्सर अपने मजाक में ये कहता हूँ कि आपको वही गाड़ी इंडिया में खरीदनी चाहिए जिसकी सेल्स कम हो, बिकॉज वो मोस्ट लाइकली वो कार्स होगी जो अच्छी होंगी।
तो आपको उतनी अटेंशन दे पाएंगे।
हाँ, जैसे कि मेरे पास शेवरोले क्रूज थी, बहुत बढ़िया गाड़ी, बट वो General Motors decide to sort of you know pack up and go. उनके तो रीजन यही सब थे कि वो जो एस्पिरेशन थे उसके हिसाब से बैठे नहीं।
पर जैसे इंडिया इंडियन मार्केट ऑलरेडी इतना बड़ा मार्केट है इंडिया का, तो उस मार्केट में अब निसान हो गया या आप सिट्रोएन की बात, जो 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 आप बता रहे थे नीचे के पांच ब्रांड जो दो परसेंट शेयर लेके बैठे हुए हैं ना, दे आर सर्वाइविंग एक्चुअली, तो फिर उनके साथ क्या इशू था?
अच्छा, एक चीज़ और मैं जी
वो भी उतना सर्वाइव तो वो भी कर जाते,
हाँ, तो मतलब निसान तो आज भी इसलिए टिका है, जैसे हमने बात की, बिकॉज उनका एक्सपोर्ट बिजनेस अच्छा चल रहा है, उसके बेस पे सर्वाइव कर रहा है।
वो उसके बेस पे सर्वाइव कर पा रहे हैं।
लेकिन हर अब इसुजू है तो इसुजू अभी भी इंजन्स बना के सप्लाई करता है, तो उसका अपना रियलिटी है।
हम्म
आ, तो मतलब हर आदमी अगर कुछ सर्वाइव कर रहा है तो उसके अच्छे ग्राउंड रीजंस हैं।
हम्म
लेकिन इन टर्म्स ऑफ मतलब reasons to exist in India is और segment you should have availability, car should be safe, refresh rate should be very high and consumer sentiment का आपको पकड़ के रखना पड़ेगा। एक छोटा एग्जाम्पल आपको देता हूँ, आप खुद ही रियलाइज करिएगा कि the number of Indians travelling abroad today versus ten years ago is you know exponentially large.
हम्म
तो हम इंडियंस जब बाहर जा रहे हैं तो हम नई नई गाड़ियाँ देख रहे हैं, उससे हमारा माइंड चेंज हो रहा है। अब आप इंडिया में इको स्पोर्ट के मैन्युफैक्चरर हैं, आपने चेंज ही नहीं किया कुछ, जबकि हम सारे लोग जो है हमारी you know field of view हमारा एक्सपैंड हो रहा है।
और उनके बाद आने वाले ब्रांड्स जो थे उन्होंने उससे ज़्यादा फीचर्स देने शुरू कर दिए, दो दो तीन तीन फेसलिफ्ट उतार दिए।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अब ह्युंडई और ह्युंडई और किया की स्टोरी is features and execution, उससे अच्छा तो कुछ किया ही नहीं किसी ने इंडियन मार्केट। तो एज एज इंडियंस हमें भी ये चीज़ रियलाइज़ हो रही है ना कि हमारा वैल्यू फॉर मनी तो होना चाहिए। क्या गाड़ियाँ हम पहले चलाते थे तो कुछ होता नहीं था, आज की गाड़ियाँ में आप देखिए क्या क्या नहीं है गाड़ियाँ।
हम्म हम्म
तो ये सब रीजंस है कि इन लोगों ने you know they were not in step with consumer sentiment. मुझे आज के डेट में अगर किसी का डर लगता है, मैं कहूँगा कि आज के डेट में ईवी की वजह से बहुत लोग रह जाएंगे, क्योंकि ईवी जैसी जो फर्स्ट मूवर घुसेगा और एंट्री लेवल और मिड लेवल को, मतलब मिड लेवल का मतलब बीस से पंद्रह से बीस से कम के सेगमेंट में जो पकड़ बना लेगा वो रुक वो रुक जाएगा।
तो जैसे टाटा ने फर्स्ट मूवर एडवांटेज ऑलरेडी ले लिया, पचास हज़ार गाड़ी बेच दी है।
बिल्कुल बिल्कुल, टाटा का तो रहेगा, मुझे लगता टाटा को बीट करना मुश्किल हो।
आप बता रहे थे डर किसका लगता है?
सर तो अभी नंबर्स के हिसाब से देखिए तो सिट्रोएन अभी सिबलिंग है, सॉरी इन्फेंट है मार्केट में। निसान का मुझे उतना डर नहीं लगता क्योंकि एक्सपोर्ट बिजनेस बहुत अच्छा स्ट्रॉन्ग है। रेनो भी ठीक है।
Renault is in fact doing better from last one one and a half year after they have launched the Kiger, तब से थोड़ा बेटर रहा है।
जी जी, रेनो का consistent sales है। लेकिन मैं डेंजरस पॉइंट करना चाहूँगा कि रेनो के पोर्टफोलियो में cars have not change in the last one and half to two years. Kiger, Triber, और कौन सी गाड़ी है मुझे तो याद नहीं है। काइगर, ट्राइबर, क्विड, ये तीन गाड़ियाँ लास्ट दो ढाई साल से तो यही है।
क्विड, ट्राइबर और क्विड में अगेन वहाँ पर बहुत बहुत ही कम है, काइगर फिर भी आपको शायद थोड़ा दिख जाएंगी।
बिल्कुल, तो आपकी स्टेलनेस मैग्नाइट होगी, दो साल से मैग्नाइट है, तीन चार साल से किक्स है। आपकी अगर पोर्टफोलियो स्टेल रहेगी तो फिर आपका कुछ, अब जैसे अगर आप एक्सट्रेल उतारेंगे और आपने एक्सट्रेल अगले पाँच साल तक रखा और आपने उसको चेंज नहीं किया, हर बार आप मार्केट टेस्टिंग करेंगे, तो फिर मुझे लगता है कि it will be difficult to survive.
ठीक है,
तो that is the secret sauce.
तो एक लास्ट क्वेश्चन सजल, आने वाले पाँच साल में या दस साल में आप इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट को कहाँ देखते हैं, किस शेप में देखते हैं? सेल्स की अगर हम आप बात ना करें, कंज्यूमर सेंट्रिक बात करें, उनके इमोशंस की रिलेटेड बात करें, तो क्या देखते हैं आप इंडियन ऑटोमोबाइल को?
मुझे लगता है कि अगर गवर्नमेंट गवर्नमेंट के जो production link incentives, PLI schemes, अगर थोड़ा सा रेगुलेटरी साइड पे चीज़ों को ईजी किया जाए तो मैं आपको फोरकास्ट एक बता सकता हूँ कि हर आदमी के पास एक ईवी कार होगी, charging station density petrol pumps जैसे होंगे, मतलब अगर और हर फैमिली में दो गाड़ियाँ होती है, एक तो ईवी होगी होगी।
होगी होगी। तो मोस्टली आप कह रहे हैं कि ये ईवी का फ्यूचर रहने वाला है,
स्ट्रक्चरली मार्केट पे कुछ चेंज नहीं होगा। जो मार्केट शेयर आप देख रहे हैं वो मुझे नहीं लगता चेंज हो, वो मुझे नहीं लगता कि चेंज होगा।
बहुत बहुत ज़्यादा चेंज नहीं होगा।
सपोज करिए,
तो Maruti will going to be a market leader again
yes yes, Maruti will remain the market leader. मतलब अगले चार पाँच साल में तो मुझे नहीं लगता कि वो उनका कुछ होने वाला है, even though I know that हाँ, बिकॉज वो भी वो कोई पागल तो है नहीं, वो ईवी खुद भी उतार देंगे।
EV आने के बाद भी।
मुझे तो I would be surprise if they don't.
नहीं, उन्होंने जैसे अब ईवीएक्स को कंसेप्ट दिखाया है, अगेन इट्स अ कंसेप्ट, वो 2025 में कह रहे हैं कि हम लॉन्च करेंगे, वो किस शेप में आएगा, कैसा आएगा?
Twenty five is the pivotal year Aman. अगर आप सब अनाउंसमेंट्स देखें सारे ब्रांड्स का, चौबीस पच्चीस की सबकी है, वहाँ पे वो बैटल ग्राउंड में डिसाइड होगा कि आगे कौन चलेगा।
हाँ, तो 24-25 की दिखा रहे हैं आगे कौन
मारुति, टाटा, टाटा मुझे लगता है कि अगर ये ऐसे चलते रहे तो ठीक है, मारुति तो कहीं नहीं जाएगा।
रहा
टाटा महिंद्रा रहेंगे क्योंकि उनकी महिंद्रा, स्कॉडा, वॉक्सवैगन का वर्टिकल लीडरशिप।
आइस व्हीकल्स का कितना फ्यूचर है अभी?
आइस व्हीकल्स जब तक मारुति रहेगा तब तक रहेगा। अगर आप मारुति को हटा दीजिए तो आइस व्हीकल्स मैन्युफैक्चर करना इंडिया में एक्सपेंसिव हो जाएगा, क्योंकि ओवरऑल सर्कुलेशन जो है आइस व्हीकल्स का वो टॉप फोर ब्रांड्स ही ला रहे हैं ना। अगर आप उनको हटा दें तो फिर cost to manufacture the ICE vehicles become very high.
But as per the announcement in auto expo, Tata की बात करें तो टाटा और स्ट्रॉन्गर और पावरफुल पेट्रोल इंजन्स लाने वाला है नेक्स्ट ईयर।
हाँ, तो मैं मैं वही कह रहा हूँ।
1.3 लीटर टर्बो और 1.5 लीटर टर्बो इंजन्स ऑलरेडी मार्केट में अब आने वाले हैं।
जी जी, मैं मैं आपको वही कह रहा हूँ कि वो कॉन्फिडेंस इसलिए आ रहा है बिकॉज जब अगर आप टॉप फोर हैं, सैंतीस लाख में से आपकी गाड़ियाँ एट्टी परसेंट है, तो आप ही डिक्टेट करेंगे मार्केट का मूड, अनलेस कुछ रेगुलेटरी चेंज हो जाए जहाँ पे गवर्नमेंट बोले कि यार नहीं नहीं हटाओ सारे आइस, वो होना नहीं है बिकॉज यू नो ये इन लोग की लॉबिंग्स भी होती है, दे आर वेरी, तो ऐसा नहीं होगा कि आइस व्हीकल्स जाने वाले।
हाँ हाँ बिल्कुल। तो हाथी के दांत दिखाने के और खाने के और,
ईवी मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में तभी अफोर्डेबल होगा जब 80% मार्केट शेयर ईवी होगा।
तो गवर्नमेंट रेगुलेशंस जो है, रेगुलेटरीज जो है वो बेसिकली इम्पैक्ट डालेंगी, वो ऊपर से फोर्स करेंगी तो होगा।
तो मतलब बिजनेस का ट्रूथ है।
ए, ए, एक लास्ट क्वेश्चन सजल, बिल्कुल मतलब उसके बाद ख़त्म करते हैं। हाइड्रोफ्यूल जो बेसिकली बात चल रही है या फ्लेक्स फ्यूल की जो बात चल रही है, उनके जैसे कंबशन इंजन के साथ बताया जा रहा है आने वाले टाइम में 85% तक फ्लेक्स फ्यूल की मिक्सिंग रहेगी पेट्रोल के साथ, जो अभी फिलहाल 10 से 15% है, तो वो उनका फ्यूचर क्या रहने वाला है? फ्लेक्स फ्यूल और हाइड्रो फ्यूल्स जो कार्स हैं वो एक अभी अगेन कंसेप्ट से कंसेप्ट में ही है, ईवी के भी आगे और 2-4 साल लगेंगे या वो भी मार्केट में
नहीं, फ्लेक्स फ्यूल तो बहुत इंटरेस्टिंग है अमन, क्योंकि ये गवर्नमेंट से भी पुश आ रहा है, और अगर गवर्नमेंट इंटरेस्टेड है ऐसे प्रोजेक्ट्स में तो आइस व्हीकल्स फिर manufacturer does not need to think about on a different kind of engine anymore.
इंजन ही हाँ।
All they need to think about is modifying the engine because the fuel is getting modified.
Modifying Hmm.
So that will help all players survive. इसलिए मैं कह रहा था कि स्ट्रक्चरली कुछ चेंज नहीं होगा मार्केट। एंड अगर गवर्नमेंट ही पुश करेगी ना, जैसे कि अब कर भी रही है, अगर इसकी सर्कुलेशन ज़्यादा होगी फ्लेक्स फ्यूल की, तो फिर ICE engine if they are economic environmentally friendly तो फिर क्या प्रॉब्लम। इसलिए structurally I don't think anything will change.
तो अभी मेरा कहना कुछ भी जो है वो बहुत जल्दी होगा या कोई बहुत ज़्यादा क्लियरिटी नहीं है, चौबीस पच्चीस के आसपास चीज़ें क्लियर।
2025 is चौबीस पच्चीस if we meet then we can talk about, क्योंकि काफ़ी ब्लड बाथ होगा इस टाइम, काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा।
<laughs> ठीक है, ठीक। So will be lucky to have to see this kind of things. अभी हम लोग उस एरा में है जहाँ पे चीज़ें रेवोल्यूशनरी चेंज होंगी दो तीन सालों
वेरी लकी बिकॉज वर्ल्ड में ना ये सब चीज़ें सेटल हो चुकी है। India is the battle ground जहाँ पे ये सब चीज़ें हो रही हैं, और फीचर्स नहीं चलेंगे फ्यूचर में।
में।
मुझे नहीं लगता कि फीचर, सनरूफ ये सबसे आप सेल्स कर पाओगे,
ये ये एक इंपॉर्टेंट है। तो फीचर्स सजल का कहना है कि डिसाइडिंग फैक्टर नहीं रहेगा फिर,
नहीं, बिकॉज हर हर कार में सनरूफ है, हर कार में फीचर्स है, they will be taken for granted.
फीचर्स पहले ही आ जाएंगे, पहले ही रहेंगे। ठीक।
आपको उसमें, आप उस पर क्या डिफ्रेंशिएट करोगे? एंट्री लेवल पे कर सकते हो, बट पूरे मार्केट में तो ये अवेलेबल है हर कार में, तो वो भी चला जाएगा। इंजन्स नहीं रहेंगी तो सर्विस स्टेशन में एक्सपीरियंस आपका शायद बेटर हो जाए, बिकॉज अगर ईवीज रहेंगी तो कार कार्स की मेंटेनेंस बेटर हो जाएगी, तो शायद सर्विस स्टेशन एक्सपीरियंस बेटर हो जाए, शायद फुटप्रिंट कंपनीज अपनी कम कर लें बिकॉज उतनी गाड़ियाँ ही नहीं आए सर्विसिंग के लिए, वो भी हो सकता है।
हम्म हम्म हम्म
तो 2025 हम लोग को मिलके इसको एक बार देखना चाहिए कि क्या हुआ, कौन पिटा, कौन गया, कौन
फिर वहाँ कंक्लूड कर। <laughs> सो यहाँ इस कहानी को फिर यहाँ अधूरी छोड़ते हैं तो और फिर मिलेंगे जब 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 चीज़ें डिसाइडिंग फैक्टर तक पहुँच जाएंगी, फिर वहाँ पे तब वहाँ पे
अधूरी छोड़ते हैं। मैं भी आपको 2025 में बताऊंगा कि मैंने कौन सी गाड़ी खरीदी।
पता नहीं यहाँ कौन सी खड़ी होगी। <laughs> चलो Sajal, thank you so much for coming. ये बेसिकली हमारा एक एक थोड़ा डिफरेंट टाइप का वीडियो हमने यहाँ पे बनाने की कोशिश की है, एक थोड़ा सा informational purpose. Thanks to Sajal जो सारा डेटा लेकर के आए एंड ही एक्चुअली अप्रोच के हमें कुछ इस तरह का वीडियो बनाना चाहिए जिसमें हम बताएं कि कैसा कंपनीज का मूड क्या है, लोगों का मूड कैसा है मार्केट में, ऑटोमोबाइल मार्केट में। और कंक्लूड करते करते हमने ये भी बात की कि आने वाले दो से तीन सालों में इंडियन मार्केट जो ऑटोमोबाइल की है वो कैसे रहने वाली है। उम्मीद है आपको ये वीडियो थोड़ा डिफरेंट है, अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो शेयर कर दीजिए और ऐसे इन्फॉर्मेशनल पर्पस जो जानना चाहते हैं कि कैसा रहा 2022 और आने वाले साल कैसे रहने वाले हैं। आ, मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.